नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा चार की हिंदी की पाठ्य पुस्तक झिलमिल का पाठ तेरह। पाठ का नाम है बांसुरी वाला। इस वीडियो में हम इस पाठ के सरलार्थ, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको पाठ बारह तोकों का देश पाठ का सार, प्रश्न अभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम पाठ को पढ़ेंगे। अम्मा मुझे बांसुरी ले दो, मैं भी उसे बजाऊंगा। ग्वाले का कुछ काम नहीं है, मैं ही गाय चराऊंगा। यूं ही कुछ दिन करते करते जो ही कुछ बढ़ पाऊंगा, बैठ किसी रथ पर गोकुल से मैं भी मथुरा जाऊंगा। जो लड़ने आएंगे कुश्ती मैं तो उन्हें हरा दूंगा, मार कंस मामा को असुरों को भी खूब डरा दूंगा। मामा बुरे न होंगे तो मैं उनसे मिलने जाऊंगा, और ज़रूरत समझी तो कुछ गीता उन्हें पढ़ाऊंगा। चीर द्रौपदी का खींचा था, दूसरा था अभिमानी, इस पर कौरव पांडवों ने की जब लड़ने की तैयारी। बने सारथी अर्जुन के रथ पर थे गोवर्धनधारी, देख सामने रिश्तेदारों को जब अर्जुन घबराए, बोले मैं ना इन्हें मारूंगा, राज मिले या मिट जाए। काम बिगड़ता देख कृष्ण ने गीता उन्हें सुनाई थी। अब हम इस पाठ के सरलार्थ करेंगे। पहला सरलार्थ है, अम्मा मुझे बांसुरी ले दो, मैं भी उसे बजाऊंगा, ग्वाले का कुछ काम नहीं है, मैं ही गाय चराऊंगा। सबसे पहले हम शब्दार्थ करेंगे। अम्मा माने माँ, ग्वाला माने गाय चराने वाला। सरलार्थ, बालक कहता है कि हे माँ, मुझे बांसुरी लेकर दो, मैं भी उस बांसुरी को बजाऊंगा। ग्वाले का कुछ काम नहीं है, मैं खुद ही गाय चराऊंगा। नंबर दो, यूं ही कुछ करते करते जो ही कुछ बढ़ पाऊंगा, बैठ किसी रथ पर गोकुल से मैं भी मथुरा जाऊंगा। सरलार्थ, हे माँ, यूं ही कुछ दिन गाय चराते चराते जो ही कुछ बड़ा हो जाऊंगा, मैं किसी रथ पर बैठकर गोकुल से मथुरा चला जाऊंगा। नंबर तीन, जो लड़ने आएंगे कुश्ती मैं उन्हें हरा दूंगा, मार कंस मामा को असुरों को भी खूब डरा दूंगा। शब्दार्थ, असुरों को यानी राक्षसों को। सरलार्थ, हे माँ, मथुरा में मुझसे कुश्ती लड़ने के लिए आएंगे तो मैं उन्हें हरा दूंगा, मैं कंस मामा को मारकर सारे राक्षसों को भी पूरी तरह से डरा दूंगा। नंबर चार, मामा बुरे ना होंगे तो मैं उनसे मिलने जाऊंगा और ज़रूरत समझी तो कुछ गीता उन्हें पढ़ाऊंगा।
सरलार्थ, हे माँ, यदि मेरे मामा कंस बुरे नहीं होंगे तो मैं उनसे मिलने जाऊंगा, यदि ज़रूरत हुई तो मैं उनको गीता भी पढ़ाऊंगा। नंबर पाँच, चीर द्रौपदी का खींचा था दुशासन था अभिमानी, इस पर कौरव पांडव ने की जब लड़ने की तैयारी। इसका उत्तर है, आगे है, बने सारथी अर्जुन के रथ पर थे गोवर्धनधारी। सरलार्थ है, दुशासन बहुत अभिमानी था, उसने द्रौपदी का वस्त्र खींचा था, उसके कारण ही कौरव और पांडवों का युद्ध की तैयारी हुई। इस तरह से श्री कृष्ण अर्जुन के सारथी बने थे। नंबर छः, देख सामने रिश्तेदारों को जब अर्जुन घबराए, बोले मैं न इन्हें मारूंगा, राज मिले या मिट जाए। काम बिगड़ता देख कृष्ण ने गीता उन्हें सुनाई थी। सरलार्थ, जब युद्ध क्षेत्र में अपने रिश्तेदारों को सामने देखकर अर्जुन घबरा गए थे, तब वह बोला कि वह इन्हें नहीं मारेगा, चाहे उसे राज्य मिले या अथवा खत्म हो जाए। कृष्ण ने काम को बिगड़ता हुआ देखकर अर्जुन को गीता सुनाई थी। तो यहाँ पर हमारे ये सरलार्थ पूरे हो गए हैं। अब हम प्रश्न अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहले शब्दों को जानते हैं। गोवर्धनधारी अर्थात गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाले श्री कृष्ण। ग्वाला का अर्थ है गाय चराने वाला। चीर वस्त्र। अभिमानी का अर्थ है घमंडी या अहंकारी। सारथी का अर्थ है रथ हाँकने वाला। हर्ज का अर्थ है बाधा या हानि। प्रश्न दो, कविता से। पहला प्रश्न है, बालक माँ से क्या लेने की जिद करता है? उत्तर है, बालक माँ से बांसुरी लेने की जिद करता है। ख, बच्चा मथुरा जाकर किनको हराने की बात कर रहा है तथा क्यों? बच्चा मथुरा जाकर मामा कंस को हराने की बात कर रहा है क्योंकि वह बहुत बुरा है। ग, बालक ने किसको गीता पढ़ाने की बात की है? उत्तर है, बालक ने मामा कंस को गीता पढ़ाने की बात की है। अड़े, कृष्ण ने गीता का उपदेश किसे और क्यों दिया था? उत्तर है, कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था क्योंकि वह अपने कर्म से विचलित हो रहा था। प्रश्न तीन, आपकी बात। कविता में बालक ने मामा से मिलने जाने की बात कही है। आप अपने मामा के घर कब जाते हैं और वहाँ जाने पर आपको क्या-क्या अच्छा लगता है? उत्तर है, हम अपने मामा के घर जून की छुट्टियों में जाते हैं। वहाँ हमें पहाड़, नदी, पेड़ पौधे अच्छे लगते हैं। प्रश्न चार, कविता के आगे। कृष्ण के माता पिता का क्या नाम था? उनका पालन पोषण किनके द्वारा किया गया? उत्तर, कृष्ण की माता का नाम देवकी तथा पिता का नाम वासुदेव था। उनका पालन पोषण माता यशोदा के द्वारा किया गया था।
ख, कृष्ण को अन्य किन नामों से जाना जाता है? जैसे केशव, गोवर्धनधारी, नंदकिशोर, मुरारी, माखन चोर और गोपाल। प्रश्न ग, कुरुक्षेत्र में अर्जुन को गीता का उपदेश कहाँ दिया था? पता करें। इसका अर्थ है कुरुक्षेत्र में। प्रश्न पाँच, भाषा की बात। कै फूल सा कोमल तथा यशोदा सीमा वाक्यांशों में फूल और यशोदा के विशेष गुण को बताया गया है। नीचे दिए गए नामों के सामने उनके विशेष गुण को लिखें। जैसे लक्ष्मण सा भाई, पर्वत सा कठोर, गंगा सा पवित्र, दूध सा सफ़ेद। ख गोवर्धनधारी का अर्थ है गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाला। कुछ अन्य शब्दों के साथ धारी शब्द जोड़कर उनका अर्थ भी लिखें। शब्द है माला जमाधारी, अर्थ माला को धारण करने वाला। बल जमाधारी अर्थात बल को धारण करने वाला। वेश जमाधारी अर्थात वेश को धारण करने वाला। प्रश्न ग, मोर को मयूर, नीलकंठ, सारंग भी कहा जाता है। इसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों के अन्य नाम लिखें। नंबर एक, दिन, इसको दिवस और अहन भी कहते हैं। नंबर दो, चीर, चीर को वस्त्र और पट भी कहते हैं। नंबर तीन, गाय को धेनु और सुरभि भी कहते हैं। नंबर चार, रात्रि को रात और रजनी भी कहते हैं। पाँच, माँ को माता और जननी भी कहते हैं। नंबर छः, सुने और बोलें। यहाँ पर इनको बोलना है मैं, जैसे, कैसे, तैयारी, थैला, कैथल, गैया, मैया, नैया, गवैया, चिरैया और खिवैया। यह से पहले लगी एक ही मात्राओं का उच्चारण ऐ हो जाता है। खैर, नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं जिनके एक से अधिक अर्थ होते हैं। दिए गए शब्दों के दो दो अर्थ लिखें। जैसे कि नंबर एक, पास का अर्थ है निकट और उत्तीर्ण। नंबर दो, चीर का अर्थ है वस्त्र और चीरना। कृष्ण का अर्थ है काला और कन्हैया। चार, उत्तर का अर्थ है दिशा और जवाब। पाँच, पत्र का अर्थ है पत्ता और संदेश। छः, चश्मा का अर्थ है पानी और ऐनक। सात, कल का अर्थ है आने वाला कल और सुंदर। आठ का अर्थ है गुरु और गुरु का है बड़ा और शिक्षक। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न अभ्यास पूरे हो गए हैं। अब हम इसके बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, पाठ बांसुरी वाला में बांसुरी एक वाद्य यंत्र है जो मुंह से बजाई जाती है, जिसमें अनेकों छेद होते हैं। यह आपको बताना है कि निम्न में से वह कौन सा वाद्य यंत्र है जो मुंह से बजाया जाता है। क्या हारमोनियम, ख गिटार, ग शहनाई, घ ड्रम। इसका सही उत्तर है ग शहनाई। प्रश्न दो, जिस प्रकार ग्वाले गाय चराएंगे, किसान खेती करेंगे, चित्रकार चित्र बनाएंगे, तो जुलाहा निम्न में से क्या काम करेगा? क जल लाएगा, ख झूला झुलाएगा, ग कपड़ा बनाएगा, घ पशु चराएगा। इसका सही उत्तर है ग कपड़ा बनाएगा। प्रश्न तीन, बच्चा बांसुरी लाने की जिद करता है, वह अपनी इच्छा किसके सामने रख रहा है? क भगवान के, ख द्रौपदी के, ग अम्मा के, घ बाबा के। इसका सही उत्तर है ग अम्मा के।
प्रश्न चार, बच्चा बांसुरी लेने व गाय चराने आदि की जिद करता है। निम्न में से वह कौन सी जिद है जो मथुरा को मामा के आतंक से मुक्ति दिलाएगी? क रावण का अंत, ख कंस का अंत, ग रावण का दुशासन का अंत, घ मेघनाद का अंत। इसका सही उत्तर है ख कंस का अंत। प्रश्न पाँच, कृष्ण ने कंस को मामा कहा है। माता मामा माता का भाई होता तो यह कंस की बहन कौन थी? क यशोदा, ख देवकी, ग द्रौपदी, घ कुंती। इसका सही उत्तर है ख देवकी। प्रश्न छः, भगवान कृष्ण ने गीता का उपदेश अर्जुन को दिया था, वह स्थान है कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र निम्न में से किस राज्य में है? क पंजाब, ख हिमाचल, ग उत्तर प्रदेश, घ हरियाणा। इसका सही उत्तर है घ हरियाणा। प्रश्न सात, द्रौपदी पांडवों की पत्नी थी, लेकिन द्रुत क्रीड़ा में जैसे ऐसे दाव पर लगाकर पांडवों द्वारा हारा गया और कौरवों ने उसे जीत लिया। तदुपरांत कौरवों की तरफ से द्रौपदी का चीरहरण किसके द्वारा किया गया? क दुर्योधन, ख दुशासन, ग जरासंध, घ युधिष्ठिर। इसका सही उत्तर है ख दुशासन। प्रश्न आठ, अर्जुन पांडव के वंशज थे, वे एक निपुण धनुर्धारी थे। जब कौरवों व पांडवों के बीच युद्ध के दौरान भगवान कृष्ण की निम्न में क्या भूमिका रही? क कौरवों की तरफ से लड़े, ख युधिष्ठिर के सारथी रहे, ग भीम के रथ पर थे, घ अर्जुन के रथ के सारथी थे। इसका सही उत्तर है घ अर्जुन के रथ के सारथी थे। प्रश्न नौ, जब इंद्रदेव कुपित हो गए थे तो उन्होंने गोकुल वासियों को भारी आंधी तूफान से बचाने के लिए छत खड़ी कर दी थी। निम्न में से उस पर्वत को अपनी उंगली पर उठाया था। आपको बताना है कि निम्न में से उस पर्वत का क्या नाम था? क हिमालय, ख गोवर्धन, ग नीलगिरी, घ विंध्याचल। इसका सही उत्तर है ख गोवर्धन। प्रश्न दस, जब कौरवों में पांडवों का युद्ध हो रहा था तब आमने सामने योद्धा युद्ध करने के लिए खड़े थे। क्या आप बता सकते हैं कि उनके बीच क्या संबंध थे? पाठ के अनुसार क्या रिश्तेदार, ख पड़ोसी थे, घ दोस्त थे, घ अपराधी थे। इसका सही उत्तर है क रिश्तेदार थे। प्रश्न ग्यारह, जब युद्ध कौरवों और पांडवों के बीच चल रहा था तब एक पांडव ने युद्ध करने से इनकार कर दिया क्योंकि वह अपने रिश्तेदारों पर बार नहीं चला चलाना चाहता था। तब कृष्ण ने उसे निम्न में से किसका उपदेश दिया? क महाभारत का, ख रामायण का, ग गीता का, घ वेद व उपनिषदों का। इसका सही उत्तर है ग गीता का। प्रश्न बारह, पांच पांडव थे जिनमें से एक थे अर्जुन। अर्जुन ने युद्ध न करने का निर्णय लिया। अर्जुन ने किस किस के समक्ष अपना निर्णय सुनाया? क श्री कृष्ण, ख भीम, ग युधिष्ठिर, घ पितामह भीष्म। इसका सही उत्तर है क श्री कृष्ण। प्रश्न तेरह, जिस प्रकार धनुर्धारी का अर्थ धनुष चलाने वाला होता है, गाड़ी वाहक गाड़ी चलाने वाला होता है और घुड़सवार घोड़े की सवारी करने वाला होता है, इसी प्रकार क्या आप बता सकते हैं कि सारथी का अर्थ क्या होगा? आपके विकल्प इस प्रकार हैं। क साथी, ख हाथी चला वाला, ग रथ हाँकने वाला, घ ऊंट गाड़ी वाला। इसका सही उत्तर है ग रथ हाँकने वाला।
प्रश्न चौदह, चीर का अर्थ है वस्त्र, अभिमान का अर्थ है घमंड। तो क्या आप बता सकते हैं कि हर्ज शब्द का क्या अर्थ होगा? क हाथ, ख हज पर जाना, ग हानि या बाधा, घ घर जाना। इसका सही उत्तर है ग हानि या बाधा। प्रश्न पंद्रह, ग्वाला गायों को चराने वाला होता है। यदि ग्वाले की पत्नी गायों को चराती तो उसे क्या कहते हैं? ग ग्वाली, ख ग्वालिन, ख पनिहारिन, घ गांव वाली। इसका सही उत्तर है ख ग्वालिन। प्रश्न सोलह, दिन को दिवस। इसी प्रकार चीर के अन्य निम्न में प्रकार से हैं जो चीर का नाम नहीं है उसे छांटो। क वसन, ख कपड़ा, ग वस्त्र, घ पटसन। इसका सही उत्तर है घ पटसन। प्रश्न सत्रह, उपमा देते हैं जैसे दूध सा सफेद, गंगा सा पवित्र, हाथी सा मोटा, तो ऐसे पर्वत डैश क्या होगा? क काला, ख कोमल, ग छोटा, घ कठोर। इसका सही उत्तर है घ कठोर। प्रश्न अठारह, बांसुरी वाला कविता लिखी है। क सुभद्रा कुमारी चौहान, ख मैथिली शरण गुप्त, घ केशव प्रसाद पाठक, घ उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है क सुभद्रा कुमारी चौहान। प्रश्न उन्नीस, बांसुरी वाला कविता में अभिमानी किसे कहा गया है? क अर्जुन, ख दुशासन, ग कृष्ण, घ नकुल। इसका सही उत्तर है ग कृष्ण। प्रश्न बीस, महाभारत के युद्ध में अर्जुन के सारथी कौन थे? क बलराम, ख सुदामा, ग श्री कृष्ण, घ कर्ण। इसका सही उत्तर है ग श्री कृष्ण। प्रश्न इक्कीस, गाय का दूसरा नाम है क धेनु, ख अन्नपूर्णा, ग कीरव, घ इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है क धेनु। प्रश्न बाईस, कृष्ण को जन्म देने वाली क देवकी, ख द्रौपदी, घ यशोदा, घ कुंती। इसका सही उत्तर है क देवकी। तो यहाँ पर हमारे पाठ का सार, प्रश्नाभ्यास, सरलार्थ और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर पूरे हो गए हैं। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ चौदह जादू का दीपक पाठ का सार, प्रश्नाभ्यास और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.